अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, अगर आप लोग क्रिप्टो कॉइन में ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो Binance is one of the best crypto exchange है, जो कि आप लोगों को बहुत सारे क्रिप्टो ट्रेडिंग के option देती है। यहाँ पे आप लोग स्पॉट ट्रेडिंग कर सकते हैं, यहाँ पे आप लोग फ्यूचर ट्रेडिंग कर सकते हैं, यहाँ पे आप लोग मार्जिन ट्रेडिंग कर सकते हैं, यहाँ पे आप लोग option ट्रेडिंग कर सकते हैं। अगर आप लोगों ने binance के ऊपर ट्रेडिंग करनी है तो उसको आ, कुछ स्टेप्स हैं जो आप लोगों को फॉलो करना पड़ेंगे ट्रेडिंग से पहले। सबसे पहला स्टेप, आप लोगों ने binance के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करना है। अकाउंट आप लोगों ने किस तरह बनाना है उसके ऊपर मैं कंप्लीट वीडियो बना चुका हूँ। वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वो वीडियो देखें और अपना अकाउंट क्रिएट करें और केवाईसी वेरिफिकेशन करें। नंबर दो पे आप लोगों ने अपने फंड जो हैं वो डिपॉजिट करने हैं अपने क्रिप्टो वॉलेट में, वो कैसे करने हैं उसके ऊपर भी कंप्लीट वीडियो बनाई है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वो वीडियो देखें। तीसरे नंबर पर आप लोगों ने ट्रेडिंग किस तरह करनी है वो हम आज की इस वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे। एक्चुअली अगर आप लोग बिगनर हैं और आप लोगों को ट्रेडिंग का कुछ भी नहीं पता तो मैं आप लोगों को बताऊंगा कि binance के ऊपर कौन कौन से feature आप लोगों को मिलते हैं, कौन कौन से option मिलते हैं ट्रेडिंग को लेके और आपने उन ऑप्शंस को कैसे इस्तेमाल करना है, वो पूरा प्रोसेस आज की इस वीडियो में आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा। आप लोगों ने buy order किस तरह लगाना है, आप लोगों ने sell order किस तरह लगाना है, आप लोगों ने stop loss किस तरह करना है, आप लोगों ने take profit किस तरह लगाना है, ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में आप लोगों को एक्सप्लेन करूँगा। इसके अलावा limit order क्या है, market order क्या है, स्टॉप स्टॉप ऑर्डर क्या है, ये सारी चीज़ें जो हैं वो भी आप लोगों को एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। आप लोगों ने वीडियो को पूरा देखना है और गौर से देखना है ताकि आप लोगों को कोई किसी किस्म की कंफ्यूजन ना रहे और कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग आप लोगों की बने, ताकि आप लोग जब ट्रेडिंग स्टार्ट करें तो आप लोगों को किसी किस्म का लॉस ना हो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट है छोटी सी कि चैनल के ऊपर न्यू आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आप लोगों को नेक्स्ट अपडेट्स भी मिलती रहें। आइए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर हम लोग देखते हैं कि binance के ऊपर आप लोगों ने ट्रेडिंग किस तरह करनी है। तो दोस्तों, binance का एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। यहाँ पे आप लोगों के पास नीचे पांच option शो हो रहे हैं, होम का, मार्केट का, ट्रेड का, फ्यूचर का, वॉलेट्स का। इन पांचों option में कौन कौन से फर्दर पॉइंट्स हैं वो हम नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पे होम स्क्रीन के टॉप पे आप लोगों को कुछ बैनर्स मूव होते हुए नज़र आ रहे हैं। इसमें आप लोगों को कुछ लेटेस्ट अपडेट्स मिलेंगी, कुछ न्यू कॉइन्स की लिस्टिंग मिलेगी, इसके अलावा डिफरेंट पोल्स और कंपटीशंस की इंफॉर्मेशन जो है वो आप लोगों को मिलेगी। उसके थोड़ा सा नीचे आप लोगों को binance के डिफरेंट आइकॉन्स नज़र आ रहे हैं, जैसे deposit, referral, strategy trading, earn और मोर। यहाँ पे आप लोगों को binance के तमाम आइकॉन्स नज़र आएंगे। नीचे कुछ कॉइन्स को इन्होंने हाईलाइट किया हुआ है, जैसे B N B, B T C, Ethereum, Dogecoin, ये binance के हॉट कॉइन्स हैं। जहाँ पे फेवरेट के ऊपर आएंगे तो यहाँ पे आप लोगों को फेवरेट जो आपने फेवरेट कैटेगरी में ऐड किए हुए हैं कॉइन्स वो आप लोगों को शो हो रहे हैं। तो एक चीज़ और आपको क्लियर कर दूं, जब आप लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं, क्योंकि binance की एप्लीकेशन जो है टाइम टू टाइम अपडेट होती रहती है, हो सकता है आप लोगों को थोड़ी बहुत यहाँ पे डिफरेंट चीज़ें नज़र आएँ। उसके बाद सेकंड ऑप्शन हमारे पास आता है मार्केट का। मार्केट के ऊपर अगर मैं क्लिक करूं तो यहाँ पे ऊपर हमें कुछ ऑप्शन नज़र आ रहे हैं, फेवरेट का, स्पॉट का, फ्यूचर का, डाटा और जोन्स। फेवरेट में आपके वो कॉइन्स आप लोगों को शो हो रहे हैं जो आपने अपनी फेवरेट लिस्ट में शो किए हुए हैं या ऐड किए हुए हैं। उसके साथ आप लोगों को स्पॉट का ऑप्शन नज़र आ रहा है। यहाँ पे आप लोगों को स्पॉट ट्रेडिंग में या जो स्पॉट में जो कॉइन्स है वो आप लोगों को नज़र आ रहे हैं जिसमें आप लोग ट्रेडिंग कर सकते हैं। उसके बाद नीचे यहाँ पे आप लोगों को स्पॉट में नीचे कुछ कॉइन्स नज़र आ रहे हैं जिसमें आप लोग B U S D T, U S D T के पेयर्स मिल जाएंगे। बी एन बी के ऊपर क्लियर करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को बी एन बी के पेयर मिलेंगे। बी टी सी के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को बी टी सी के तमाम पेयर्स जो हैं वो मिलेंगे। अगर आप बिगिनर हैं तो आई I will really suggest कि आप लोग बी टी सी और यू एस डी टी या बी यू एस डी में uh, जो ट्रेडिंग है वो आप लोग करें। ठीक हो गया। उसके बाद यहाँ पे फ्यूचर के ऊपर क्लिक करूँ तो यहाँ पे फ्यूचर में जो कॉइन्स हैं, जो पेयर्स हैं वो आप लोगों को यहाँ पे नज़र आएंगे। इसके अलावा डाटा के ऊपर अगर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप लोगों को डिफरेंट कॉइन्स का जो डाटा है उसका एनालिसिस जो है वो आप लोगों को मिलेगा डिफरेंट साइकिल में। उसके बाद जोन्स के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप लोगों को न्यू कॉइन, न्यू कॉइन्स की लिस्टिंग मिलती है, डिफरेंट कॉइन्स मिलते हैं। तो यहाँ पे अगर दोस्तों फेवरेट के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आपने फेवरेट लिस्ट में कैसे कोई भी कॉइन ऐड करना है, कॉइन्स के ऊपर क्लिक करें। यहाँ पे आप लोगों को ऊपर स्टार का एक ऑप्शन नज़र आ रहा है, स्टार के ऊपर क्लिक करेंगे वो कॉइन आपकी फेवरेट लिस्ट में ऐड कर दिया जाएगा। इसके अलावा बैक अगर आऊँ तो यहाँ पे आप लोगों को कुछ फ़िल्टर नज़र आ रहे हैं, जैसे नेम के हिसाब से अल्फ़ाबेटिक सीरीज़ में आप लोग इसको असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में लगा सकते हैं, ए टू ज़ी या ज़ी टू ए। उसके साथ वॉल्यूम है, आप वॉल्यूम के एतबार से भी आप लोग डिफरेंट कॉइन्स को कैटेगराइज कर सकते हैं। आप लोग हाई वॉल्यूम से लो वॉल्यूम जो है वो कर सकते हैं। उसके साथ आप लोगों को लास्ट प्राइस का फ़िल्टर नज़र आ रहा है, वो आप लो प्राइस हाई प्राइस के एतबार से भी कॉइन्स को ऊपर नीचे कर सकते हैं। उसके अलावा 24 आवर्स के अंदर जो भी गेनिंग हुई है, जो भी लॉस हुआ है, उसके एतबार से भी आप लोग कॉइन्स को फ़िल्टर लगा के तरतीब दे सकते हैं। आप लोगों को कॉइन्स उस तरतीब में, आप लोगों को उस लिस्ट में आप लोगों को मिलेंगे। ठीक हो गया। तीसरे नंबर पर हमारे पास ऑप्शन आ रहा है ट्रेड का। यहाँ पे सबसे ऊपर आप लोगों को ऑप्शन नज़र आ रहा है कन्वर्ट का, जिसमें आप लोग कोई भी कॉइन किसी भी और क्रिप्टो कॉइन में उसको कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे आप लोगों ने यूएसडीटी को बीएनबी में कन्वर्ट करना है तो आप लोग कन्वर्ट के ऑप्शन पे जाके उसको कन्वर्ट कर सकते हैं। उसके साथ आप लोगों को नज़र आ रहा है स्पॉट का ऑप्शन। यहाँ पे आप लोग अपने वॉलेट में जो अमाउंट पड़ी हुई है उसको यूज़ करते हुए आप लोग यहाँ पे ट्रेड करेंगे, कोई भी कॉइन बाय करेंगे या सेल करेंगे। यानी कि यहाँ पे आप लोग buy order लगाएंगे, यहाँ पे आप sell order लगाएंगे, यहाँ पे आप stop loss लगाएंगे, यहाँ पे आप लोग जो टारगेट है वो अचीव करेंगे। उसके साथ आप लोगों को ऑप्शन नज़र आ रहे हैं मार्जिन का, फियाट का, पी टू पी का, ऑटो इन्वेस्ट का।
यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन मिल रहा है आप लोगों को पी टू पी का। पी टू पी के ऊपर मैं ऑलरेडी एक कंप्लीट वीडियो बना चुका हूँ कि आप लोग पी टू पी ट्रेडिंग का यूज़ करते हुए किस तरह कोई भी कॉइन डिपॉजिट कर सकते हैं, किस तरह आप लोग कोई भी कॉइन सेल करके उसको जो अमाउंट है वो अपने बैंक अकाउंट में या अपनी लोकल जो अकाउंट्स हैं जैसे मोबाइल अकाउंट, इजी पैसा, जैज़ कैश में आप लोग किस तरह रिसीव कर सकते हैं। यहाँ पे चौथे नंबर पर आप लोगों को ऑप्शन मिल रहा है फ्यूचर का। फ्यूचर ट्रेडिंग में आप लोगों को डिफरेंट ऑप्शन ऊपर मिल रहे हैं। U S D T M है, कॉइन एम है, उसमें ऑप्शंस मिल रहे हैं, उसमें लेदर बोर्ड आप लोगों को मिल रहा है। ये चीज़ें क्या हैं, फ्यूचर ट्रेडिंग की एक प्रॉपर वीडियो बना के आप लोगों को मैं शेयर करूंगा कि आप लोगों ने फ्यूचर ट्रेडिंग किस तरह करनी है और ये होती क्या है। उसके बाद आप लोगों को पाँचवें नंबर पर ऑप्शन मिल रहा है वॉलेट्स का। वॉलेट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को ऊपर कुछ ऑप्शंस नज़र आ रहे हैं, overview, spot, funding, margin, future और यहाँ पे अर्न का ऑप्शन आप लोगों को मिल रहा है। ओवरव्यू में आप लोगों को आपकी जितनी भी क्रिप्टो कॉइन्स है या आपकी जितनी भी अमाउंट है वो आप लोगों को नज़र आ रही है यहाँ पे, ठीक हो गया। उसके बाद स्पॉट के ऊपर अगर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे स्पॉट वॉलेट में आपके पास जो अमाउंट पड़ी हुई है वो शो हो रही है, कौन सा कॉइन कितनी अमाउंट में आप लोगों के पास पड़ा हुआ है वो शो हो रहा है। यहाँ पे दोस्तों डिपॉजिट और विड्रा के साथ आप लोगों को थर्ड ऑप्शन मिल रहा है ट्रांसफ़र का। ट्रांसफ़र के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोग स्पॉट वॉलेट से फंडिंग वॉलेट में या फंडिंग वॉलेट से स्पॉट वॉलेट में कोई भी कॉइन जो है उसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं। उसके बाद आप लोगों को ऊपर फंडिंग का ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पे आपके फंडिंग वॉलेट में जितनी भी अमाउंट है आप लोगों को वो मिलेगी। उसके साथ आप लोगों को मार्जिन का और फ्यूचर का ऑप्शन शो हो रहा है यहाँ, जिसमें आप लोग फ्यूचर ट्रेडिंग कर सकते हैं, वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। दोस्तों अभी तक मैंने आप लोगों को binance के जितने भी फीचर्स और इसके ऑप्शंस हैं उसके बारे में बताया। I hope कि आप लोगों को ये सारे फीचर्स समझ आ गए होंगे और वीडियो अगर अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर करें। अब हम देखते हैं कि आप लोगों ने ट्रेडिंग किस तरह करनी है। उसके लिए हम आते हैं अपने मार्केट के ऑप्शन पे। यहाँ पे आप लोगों के फेवरेट कॉइन्स में जितने भी पेयर्स आप लोगों को नज़र आ रहे हैं आप लोगों ने उसमें ट्रेडिंग करनी है। मेरे पास यूएसडीटी है, मैं यूएसडीटी में ट्रेडिंग करूंगा। आपके पास बीएनबी, बीटीसी जो भी कॉइन है आप उसमें ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो आपने जिस भी कॉइन में ट्रेडिंग करनी है उसके ऊपर आप क्लिक करें। जैसे मेरे पास बीएनबी मेरा फेवरेट कॉइन है तो दोस्तों मैं बीएनबी और यूएसडीटी के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास सबसे टॉप पे इस पेयर की जो करंट प्राइस है वो शो हो रही है। उसके नीचे इसका मुझे ग्राफ शो हो रहा है। उसके थोड़ा सा ऊपर मुझे यहाँ पे इसके डिफरेंट टाइम इंटरवल शो हो रही है कि आप लोग किस साइकिल में इसका ग्राफ देखना चाह रहे हैं, पंद्रह मिनट में, वन आवर्स में, फोर आवर्स में, वन डे में, डे बाय डे आप लोग इसका ग्राफ देखना चाह रहे हैं वो आप देख सकते हैं। और ग्राफ के नीचे आप लोगों को इसके डिफरेंट इंडिकेटर्स नज़र आ रहे हैं। ठीक हो गया। हमने क्योंकि पहले इस कॉइन्स को बाय करना है तो मैं बाय के ऊपर क्लिक करता हूँ। जैसे ही दोस्तों आप लोग इस पेयर को ओपन करेंगे तो सबसे राइट साइड पे आप लोगों को इसके कुछ सेलर और बायर्स के ऑर्डर नज़र आ रहे हैं और साथ इसकी करंट प्राइस शो हो रही है। रेड कलर में आप लोगों को sell order शो हो रहे हैं और ग्रीन कलर में आप लोगों को बायर से ऑर्डर शो हो रहे हैं। हम लोगों ने इस कॉइन को बाय करना है तो हमें दो चीज़ें इसके लिए चाहिए, एक तो इसकी प्राइस चाहिए, दूसरा अमाउंट चाहिए कि आपने कितनी अमाउंट में इसको बाय करना है। मैं फॉर एग्जांपल यहाँ पे फिफ्टी कॉइन्स के बाय करना चाह रहा हूँ बी एन बी, तो मैं यहाँ पे फिफ्टी डॉलर डायरेक्ट लिख सकता हूँ, या ये जहाँ पे मैंने 50 लिखा है इसके ऊपर आप लोगों को एक स्लाइड नज़र आ रही है जो शो कर रही है कि आप लोग अपने आ, कितने परसेंट बैलेंस का आप लोग जो है वो कॉइन बाय करना चाहते हैं। यानी कि आपके टोटल बैलेंस का अगर 25 परसेंट का आप बी एन बी बाय करना चाह रहे हैं, आप 25 परसेंट के ऊपर क्लिक करें। अगर आप लोग 50 परसेंट के ऊपर क्लिक करेंगे, 75 परसेंट, हंड्रेड परसेंट, यानी कि कितने परसेंट कॉइन जो हैं, कितने परसेंट अपने बैलेंस का आप लोग यूज़ करना चाह रहे हैं बी एन बी कॉइन को बाय करने के लिए। तो मैं फॉर एग्जांपल फ़िलहाल सिर्फ 50 कॉइन्स के बी एन बी बाय करना चाह रहा हूँ, आप डायरेक्ट 50 भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे प्राइस ऊपर शो हो रही है थ्री तीन सौ बाईस अशारिया नौ और नीचे ज़ीरो पॉइंट वन बी एन बी जो है वो मुझे मिलेगा पचास यू एस डी टी का। तो यहाँ पे आप लोगों ने प्राइस चेक कर लेनी है, अपनी अमाउंट चेक कर लेनी है। उसके बाद आप लोगों ने बाय बी एन बी के ऊपर क्लिक कर देना है। हमारा ऑर्डर जो है वो लग जाएगा और हमारा बी एन बी कॉइन जो है वो बाय हो जाएगा, जो कि आपके स्पॉट वॉलेट में शो होगा। यहाँ पे वॉलेट पे आऊँगा और यहाँ पे ऊपर स्पॉट वॉलेट में आपका जो बी एन बी है वो यहाँ पे आप लोगों को नज़र आ रहा है। मेरे पास ज़ीरो पॉइंट एट बी एन बी जो है वो ऑलरेडी शो हो रहे हैं। तो दोस्तों हम लोगों ने बी एन बी कॉइन जो है वो बाय कर लिया है। अब हम लोगों ने take profit लगाना है, stop loss लगाना है, उसके बाद हम कॉइन्स को सेल करेंगे और sell order लगाएंगे। तो मैं अगेन जाता हूँ मार्केट में और यहाँ पे जो कॉइन मैंने बाय किया उसके ऊपर क्लिक करता हूँ। B N B U S D T pair में मैंने कॉइन जो है वो बाय किया था, मैं उसके ऊपर क्लिक करता हूँ। यहाँ पे अब मैं क्लिक करूँगा सेल के ऊपर। सेल में जाके यहाँ पे मुझे यहाँ पे डिफरेंट चीज़ें नज़र आ रही हैं। मैंने क्योंकि यहाँ पे स्टॉप लिमिट लगानी है तो यहाँ पे अगर आप लोगों को लिमिट शो हो रही है तो आप लोगों ने लिमिट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे स्टॉप लिमिट के ऊपर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे हम लोगों ने दो चीज़ें एंटर करनी है, एक स्टॉप वैल्यू ऐड करनी है आप लोगों ने और एक लिमिट वैल्यू ऐड करनी है। उसके बाद नीचे आप लोगों ने अमाउंट ऐड करनी है, कितनी अमाउंट में आप लोग सेल करना चाह रहे हैं। यानी कि अभी अगर बी एन बी की जो करंट प्राइस है three twenty four point three U S D T आप लोगों को शो हो रही है और ये ऊपर नीचे हो रही है वैल्यू। तो फॉर एग्जांपल आप लोग यहाँ पे वैल्यू लिखते हैं थ्री ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव, यानी कि आप लोग इससे कम जो लॉस है वो बर्दाश्त नहीं कर सकते, तो आप लोग यहाँ पे three three twenty three point five लिखेंगे और लिमिट प्राइस जो है वो यहाँ पे आप लोग थ्री ट्वेंटी फाइव पॉइंट फोर लिखें। यहाँ पे लिमिट प्राइस जो है वो आप लोगों ने थोड़ी सी कम लिखनी है ताकि जब आप लोगों का ऑर्डर लगे, आपकी पोजीशन क्लोज़ हो तो आपका ऑर्डर जल्दी कंप्लीट हो जाए। उसके बाद आप लोगों ने यहाँ पे नीचे लिखना है कि आप लोग कितने बी एन बी जो हैं वो सेल करना चाह रहे हैं। आप हंड्रेड परसेंट बी एन बी अगर सेल करना चाह रहे हैं या आप लोग ट्वेंटी फाइव परसेंट, मैं ट्वेंटी फाइव परसेंट बी एन बी जो है वो सेल करूंगा। तो यहाँ पे आप लोगों ने सेल बी एन बी के ऊपर क्लिक कर लेना है। उससे पहले आप लोगों ने अपनी जो वैल्यूज़ हैं वो आप लोगों ने एक दफ़ा रीचेक कर लेनी है। आपने जो प्राइस लिखी है वो ठीक है, आपने जितनी सेल करनी है अमाउंट वो आप लोगों ने लिखी है वो ठीक है। कंफर्म करने के बाद आप लोगों ने सेल बी एन बी के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही वैल्यू इस पर आएगी आपका जो sell order है वो लग जाएगा।
तो मैं यहाँ पे स्टॉप सेल बीएनबी के ऊपर क्लिक करता हूँ। यहाँ पे आप लोगों ने कंफर्म कर देना है, मैं कंफर्म करता हूँ। यहाँ पे नीचे मेरा ऑर्डर जो है वो लग चुका है। जैसे ही यहाँ पे इसकी वैल्यू आएगी मेरा ऑर्डर जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों हम लोगों ने stop loss जो है वो देख लिया कैसे लगाना है। अब हम लोगों ने take profit कैसे लगाना है वो देखते हैं। बहुत सिंपल प्रोसेस है। अगेन आप लोगों ने स्टॉप लिमिट के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे लिमिट जो है वो सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे अभी करंट प्राइस हमें शो हो रही है थ्री ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव और नीचे आप लोगों ने अमाउंट ऐड करनी है। तो लिमिट की जगह आप लोगों ने देखना है कि जब आ, किस प्राइस पे जाके आपका कॉइन जो है वो सेल हो। मैं फॉर एग्जांपल चाहता हूँ कि थ्री ट्वेंटी फोर पॉइंट ज़ीरो पे जाके मेरी कितनी अमाउंट 50 परसेंट जो अमाउंट है वो मेरी सेल हो जाए। जैसे ही बी एन बी कॉइन इस प्राइस के ऊपर पहुंचेगा जो मैंने सेलेक्ट की है तो मेरा बी एन बी कॉइन जो है वो सेल हो जाएगा। तो यहाँ पे सिंपल सेल बी एन बी के ऊपर क्लिक करके मैं ऑर्डर लगा देता हूँ। तो नीचे मेरे पास stop limit order भी शो हो रहा है और take profit ऑर्डर जो है वो भी शो हो रहा है। यहाँ पे नीचे आप लोगों को दोनों ऑर्डर शो हो रहे हैं। तो यहाँ पे हम लोगों ने देख लिया कि आप लोगों ने stop loss किस तरह लगाना है, आप लोगों ने take profit जो ऑर्डर जो है वो किस तरह लगाना है। तो दोस्तों अगर आप लोग स्टॉप ऑर्डर और take profit यानी कि टारगेट दोनों चीज़ें एट ए टाइम लगाना चाहते हैं तो वो भी आप लोग लगा सकते हैं। बहुत सिंपल प्रोसेस है। आप लिमिट के ऊपर क्लिक करें, यहाँ पे आप चूज़ करेंगे OCO, इसके ऊपर आप लोग क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप लोगों ने दोनों प्राइस लगानी है, लिमिट प्राइस भी और stop limit प्राइस, जो दोनों चीज़ें हैं वो आप लोगों ने यहाँ पे लगा के आप लोग जो stop loss है और take profit दोनों एट ए टाइम लगा सकते हैं। यानी कि पहले जो भी टारगेट अचीव हुआ दूसरा ऑटोमेटिकली कैंसिल कर दिया जाएगा। फॉर एग्जांपल आपकी अमाउंट जो है वो stop loss पे पहुंची है तो take profit कैंसिल हो जाएगा, take profit आपका टारगेट अचीव हो गया है तो stop loss ऑटोमेटिकली जो है वो कैंसिल हो जाएगा। इस तरह आप लोग एट ए टाइम दोनों चीज़ें जो हैं वो भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोगों ने stop loss देख लिया, take profit देख लिया, stop loss take profit यानी कि टारगेट आप लोगों ने दोनों किस तरह लगाने हैं वो देख लिया। अब हम लोगों ने बी एन बी को बाई किया था, अब हमने बी एन बी को सेल किस तरह लगाना है यानी कि sell order किस तरह लगाना है। बहुत सिंपल है। आप लोगों ने अगेन OCO के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पे लिमिट के ऊपर क्लिक करें, यहाँ पे आप लोगों को करंट प्राइस जो है वो यहाँ पे शो हो जाएगी। तो यहाँ पे आप लोगों ने नीचे अमाउंट लिख देनी है कि आप कितनी अमाउंट जो है वो सेल करना चाह रहे हैं। मैं फॉर एग्जांपल 25% बी एन बी जो है वो सेल करना चाह रहा हूँ, तो सिंपल मैं अमाउंट लिखूंगा, आपने क्रॉस वेरीफाई कर लेना है अमाउंट को और प्राइस को, दोनों चीज़ें चेक करके आप लोगों ने सेल बी एन बी के ऊपर क्लिक कर देना है। आपके बी एन बी जो है वो सेल हो जाएंगे और आपके वॉलेट में आपकी अमाउंट USDT में शो हो जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे जो भी चीज़ें मैंने स्टार्ट में आप लोगों को बताई थी, मैंने आपको समझाई, उम्मीद करता हूँ आपको ये सारी चीज़ें समझ आ गई होगी। मैं एक दफ़ा आप लोगों को समराइज़ कर दूँ सारे पॉइंट्स के आज की इस वीडियो में आप लोगों को मैंने कौन कौन सी चीज़ें एक्सप्लेन की हैं। तो मैंने सबसे पहले आप लोगों को binance के जितने भी फीचर्स हैं उसके बारे में बताया, कौन सा option कौन सा फीचर आप लोगों ने कैसे यूज़ करना है वो मैंने बताया।
उसके बाद मैंने आप लोगों को लाइव ट्रेडिंग करके दिखाई कि किस तरह आप लोगों ने buy order लगाना है, किस तरह आप लोगों ने sell order लगाना है, किस तरह आप लोगों ने stop loss या take profit लगाना है। ये सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को वन बाय वन आप लोगों को एक्सप्लेन की हैं। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी। चैनल पर न्यू आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन करें ताकि आप लोगों को नेक्स्ट अपडेट्स भी मिलती रहें। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि आप लोगों ने binance के ऊपर फ्यूचर ट्रेडिंग किस तरह करनी है और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।